नमस्कार, आज इस वीडियो में हम अज्ञेय के जीवन परिचय के बारे में पढ़ेंगे, उनकी भाषा शैली, किस तरह के वो रचनाकार रहे हैं, उनकी सभी चीज़ों के जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो एग्ज़ाम के पर्पज़ से इम्पॉर्टेंट है, हम उन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। और और भी रचनाकारों की वीडियो को देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो अज्ञेय जी को आधुनिक हिंदी साहित्य का प्रमुख साहित्यकार माना जाता है। अज्ञेय जी का जो पूरा नाम है वो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन था। अज्ञेय उनका उपनाम था। अज्ञेय का जन्म 7 मार्च 1911 को कसिया जिले देवरिया में हुआ। इनका बचपन लखनऊ, श्रीनगर, जम्मू में बीता। इनके पिताजी का नाम हीरानंद शास्त्री था, जो कि भारतीय पुरातत्व विभाग में उच्च पद पर अधिकारी थे। पुरातत्व विभाग जो हिस्ट्री से संबंधित जानकारियों के विभाग में काम करते हैं, वे संस्कृत के विद्वान थे। अज्ञेय ने उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर के फॉरमैन कॉलेज से बीएससी की परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की। सन 1930 में उन्होंने एमए अंग्रेजी का अध्ययन प्रारंभ किया, किंतु क्रांतिकारी दलों में सक्रिय भागिता के कारण उन्हें बंदी बना लिया गया और उन्हें चार साल तक कारावास में रखा गया। जेल से वापस आने के बाद उन्होंने सैनिक और विशाल भारत पत्रिका का संपादन किया, यानी एडिटिंग का काम भी उन्होंने वहाँ पे किया। 1950-55 के बीच उन्होंने आकाशवाणी में भी काम किया। 1955-60 के बीच उन्होंने विभिन्न देशों की यात्राएं भी की। सन 1961 में वह कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में भारतीय संस्कृति और साहित्य के अध्यापक नियुक्त हुए। उन्हें अपने जीवन में साहित्य अकादमी पुरस्कार और ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिले। 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तासी को अज्ञेय जी का देहांत हो गया। तो अभी तक हमने उनके जीवन के बारे में, उनकी शिक्षा दीक्षा के बारे में, उनको क्या-क्या ख्यातियाँ प्राप्त हुई, उन्होंने किस तरीके की चीज़ों को फेस किया, इन सब चीज़ों के बारे में हमने पढ़ा। अब उनकी रचनाएं देख लेते हैं। अज्ञेय जी एक प्रतिभाशाली तथा विविध विधाओं पर अपनी पकड़ रखने वाले साहित्यकार थे। उन्होंने लगभग सभी विधाओं में अपनी रचनाएं लिखी। उनकी कुछ रचनाएं जो है निम्नलिखित नीचे दी हुई हैं, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। जो नाटक है मैंने अंडरलाइन कर दिया है कि क्या कहानी है, क्या नाटक है। तो नाटक है उनका उत्तर प्रियदर्शी, काव्य संग्रह आंगन के पार द्वार, सागर मुद्रा चिंता, मरुस्थल, बावरा हेरी आदि। कहानी संग्रह कोठरी की बात, अमर वल्लरी परंपरा आदि। उपन्यास है अपने अपने अजनबी, नदी के द्वीप आदि। अन्य रचनाएं हैं त्रिशंकु, आलवाल, सब रंग, एक बूंद सहसा उछली आदि। तो इनकी कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं मैंने आपको दिखा दी हैं। अगर इनमें से किसी एक रचना पर आप एक प्रॉपर वीडियो चाहते हैं या वीडियोस चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको इनके अलावा कोई और भी रचनाओं मालूम हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि और भी जो स्टूडेंट्स हैं वो देख सकें।
तो उनकी विशेषताएं देख लेते हैं, काव्यगत और साहित्यिक विशेषता। जो अज्ञेय है एक प्रयोगवादी कवि थे। उनके साहित्य का, उनके काव्य का भाव पक्ष और कला पक्ष समान रूप से समृद्ध है। उनके शुरुआती साहित्य में छायावाद और रहस्यवाद का एक मिश्रित पुट मिलता है। अज्ञेय जी ने अपने साहित्य में राष्ट्रीय चेतना को भी प्रकट किया है। उन्होंने अपने काव्य में तीखे व्यंग्य भी शामिल किए, यानी उनकी विशेषताएं बताई जा रही किस तरह की उनकी जो रचनाएं हैं वो रही है। उनके काव्य में अनुभूति की गहनता सागर की गहनता के समान देखी जा सकती है। बात की जाए अगर उनके काव्य साहित्यिक विशेषताओं की, तो उनके काव्य साहित्य में अनेक विशेषताएं देखने को मिलती है। अज्ञेय जी को हम एक व्यक्तिनिष्ठ कवि के रूप में देख सकते हैं, जहां वह एक तरफ एक व्यक्ति है जो समाज की विभिन्न चुनौतियों से उलझे दिखाई देते हैं। अज्ञेय जी जीवन को पूर्णता से जीने का आग्रह करने वाले व्यक्ति है, यानी पूरे तरीके से जीवन को जीने वाले व्यक्ति थे। उनका मानना था कि जीवन को सार्थक रूप से जीना ही जीवन है। वे एक सैनिक कवि थे जो क्षण भर को भी महत्वपूर्ण समझते थे, यानी कुछ भी टाइम है, कुछ भी जो क्षण है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। अज्ञेय जी की रचनाओं में हमें क्रांति की भावना भी जो है देखने को मिलती है, क्योंकि वे एक संघर्षवादी कवि थे तथा संघर्ष करना वे अनिवार्य समझते थे। अज्ञेय जी की जो काव्य है विविध भाषा शैलियों से परिपूर्ण है। उन्होंने भाषा और शैली को लेकर अनेक प्रयोग किए हैं। उन्होंने तत्सम, तद्भव और अन्य भाषाओं के शब्दों का भी सुंदर एवं सार्थक प्रयोग किया है। उन्होंने नवीन, प्राचीन और मिश्रित छंदों का भी प्रयोग किया है। तो इस तरीके से जो अज्ञेय जी का जो संपूर्ण जीवन परिचय है और जो कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो हम यहाँ देख चुके हैं। आशा करती हूँ वीडियो आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट ज़रूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए और और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।